तो आज हम डिस्कस करेंगे exercise two question number 21 and 22। Question number 21 है, in the pulley system shown in the figure pulleys A B and C, ये तीन pulleys A B and C of 1 K G mass each, D and E are fixed pulleys, string are light and inextensible, choose correct let's say option और ऑल पुलीज आर फ्रिक्शनलेस, ये गिवन है। टेंशन पूछा है स्ट्रिंग में और सभी पुलीज का ACCELERATION पूछा गया है। तो यहाँ पे अगर देखें, यहाँ पे सेम ही रस्सी कनेक्ट होते हुए, यहाँ पे इस ए से होते हुए, यहाँ डी से होते हुए, फिर पुली ई से होते हुए, यही सेम ही रस्सी सी से होते हुए फिर यहाँ बी तक आई है। मतलब पूरे स्ट्रिंग में एक ही रस्सी है कनेक्टेड। तो आइडियल स्ट्रिंग है हम कह सकते हैं। आइडियल स्ट्रिंग में throughout the string tension same रहेगा, मतलब यहाँ भी टेंशन टी ऊपर, उतना ही टेंशन टी यहाँ नीचे लगेगा, वैसे उतना ही टी टेंशन यहाँ नीचे, उतना ही टी टेंशन यहाँ नीचे, फिर उतना ही टी टेंशन यहाँ ऊपर ए पे, उतना ही टी टेंशन ऊपर, उसी तरह से ई पे टी और टी नीचे, और इस सी पे टी और टी टेंशन ऊपर लगते हुए, और इस बी पे उतना टेंशन टी नीचे लगते हुए। अब हम ए बी और सी का FBD बनाते हैं। चलिए, तो ए का, बी का और सी बॉडी का FBD बनाया जाए तो ये है अपना लेट्स से बॉडी ए, ये पुली ए रहा। इस पुली ए पे जो जो फोर्सेस लग रहे हैं उन फोर्सेस को ड्रॉ करते हैं। उसी तरह से ये पुली हमारे पास बी रहा, ये है पुली बी, एंड नेक्स्ट है अपने पास ये पुली रहा लेट्स से सी पुली, जस्ट ए के नीचे ये पुली बना हुआ है पुली सी। अब सबसे पहले यहाँ पे जो रस्सी का टेंशन है वो दिखाया जाए तो ए पुली पे टी और टी करके टू टी टेंशन ऊपर लगते हुए दिखाया गया है। यहाँ पे टी टेंशन इस पुली ए पे, और उसी तरह से हम कह सकते हैं इस पुली पे कौन से कौन से टेंशन्स लग रहे हैं उनको ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं इस पुली पे ए पे यहाँ पे टी टेंशन अगर ऊपर लग रहा है इस ए पुली पे, उतना ही इस ए पुली पे टी टेंशन ऊपर लग रहा है और नीचे की तरफ टी टेंशन लग रहा है। उसी तरह से बी पे अगर देखें तो बी पे टी टेंशन ऊपर लग रहा है, उसी डायरेक्शन में बी पे टी टेंशन ऊपर लग रहा है और नीचे के डायरेक्शन में टी टेंशन लग रहा है। और पुली सी पे देखें तो पुली सी पे हमारा बस टी और टी, बस दो ही टी ऊपर की तरफ लगते हुए। उसके बाद इन सभी का वेट बात करें, सभी का MASS वन के जी है तो नीचे में सबका वेट एम जी लगेगा, दैट इज टेन NEWTON.
तो सभी में वेट नीचे की तरफ 10 NEWTON लगते हुए mg, क्योंकि MASS सबका 1 केजी है तो सबका वेट mg नीचे 10 NEWTON ही लगेगा। नेक्स्ट हम कह सकते हैं, नेक्स्ट आपका let's say अगर ACCELERATION, ये पूरा सिस्टम का एक्सेलरेट करेगा हमें नहीं पता, तो इन सब का ACCELERATION हम खुद अज्यूम कर लेते हैं। Let's say ए का पुल्ली का ACCELERATION नीचे ए ए से, let's say सी भी एक्सेलरेट नीचे करेगा ए सी से, और हमने मान लिया बी भी एक्सेलरेट करेगा नीचे ए बी से। अब इनकी इक्वेशंस लिखते हुए इस पे PSEUDO FORCE 1 into A A ऊपर आया, उसी तरह से इस पे PSEUDO FORCE 1 into A B ऊपर आया, और उसी तरह से 1 इंटू ए सी इस पे भी PSEUDO FORCE ऊपर आया। तो अब इनकी इक्वेशन लिखते हैं। तो अब FORCE बैलेंस, तो ऊपर की तरफ T plus T plus A B that is two T plus A B नीचे की तरफ बन गया टी प्लस टेन करके। तो यहाँ से हमारा इक्वेशन बन गया T plus A B is equal to ten, ये है इक्वेशन नंबर 1। उसी तरह से यहाँ पे भी बोल सकते हैं ऊपर की तरफ टू टी प्लस ऊपर की तरफ ए ए नीचे की तरफ टी प्लस टेन लगेगा। देयरफॉर यहाँ से T plus ACCELERATION OF A यहाँ से आ गया इज इक्वल टू 10 करके। सिमिलरली यहाँ से हम बोल सकते हैं two T plus ACCELERATION OF C is equal to नीचे की तरफ 10 लिख दिया जाए। फिर हम कंस्ट्रेंड MOTION की बात करते हैं, that is summation of T dot A बराबर 0 लिखते हैं। तो summation T dot A 0 लिखते हुए, summation T dot A 0 करते हुए हम देख सकते हैं इस ए पे नेट टेंशन टी टी ऊपर हो गया और नीचे टी होके नेट टेंशन टी ऊपर, टू टी ऊपर और टी नीचे तो टी ऊपर हुआ और ACCELERATION नीचे है, तो यहाँ पे आएगा टी डॉट ए में टी ए कॉस 180 और कॉस 180 हम जानते हैं माइनस वन होता है। और उसी तरह से बी पे आते हैं तो बी पे भी टू टी ऊपर और टी नीचे तो नेट टेंशन टी ऊपर और ACCELERATION नीचे, तो बी के केस में भी आएगा minus T into ACCELERATION OF B. Similarly C के केस में टू टी टेंशन ऊपर और ACCELERATION अपना नीचे है, तो यहाँ पे कहा जा सकता है इस केस में टू टी इंटू ये बन जाएगा A C equal to 0, cos 180 रहेगा सभी केस में, टी से डिवाइड करते हैं माइनस टी से, तो ये इक्वेशन हो गया A A plus A B is equal to minus of 2 times A C, right side ले गए। अब यहाँ पे हम ए ए की वैल्यू इस इक्वेशन से इन टर्म्स OF टेंशन निकालें, ये निकल के आया 10 माइनस टी करके। उसी तरह से ACCELERATION OF B in terms of let's say tension 10 minus T और वहीं ACCELERATION OF C इस केस में निकाला जाए तो 10 माइनस ये आ गया हमारे पास 2t करके। अब ये सारी वैल्यूज यहाँ रखी जाए तो ACCELERATION OF A तो बना हुआ है 10 minus t, similarly ACCELERATION OF B ये भी बना हुआ है 10 minus t is equal to minus two times ACCELERATION OF C बात करें तो 10 माइनस टू टी हो गया, 10 माइनस टू टी। अब इसे सिंप्लीफाई करते हैं तो ये बन गया 10 minus t plus 10 minus t is equal to हम कह सकते हैं 20 माइनस let's say two T, और राइट साइड में बनेगा माइनस ऑफ 20 प्लस मेरा फोर टी। तो यहाँ से इक्वेशन आ गया 40 इज इक्वल टू कहा जा सकता है 60, देयरफॉर यहाँ से टेंशन की value I is equal to 40 by 6 newton which is equal to 20 by 3 newton, let's say 20 by 3 approximately 6.67 होगा। जी की वैल्यू 9.8 रखूंगा तो उस केस में 6.67 से थोड़ा कम आता, देयरफॉर 6.95 NEWTON हम कह सकते थे। तो पूरी रस्सी में सेम टेंशन रहेगा, that is 6.5 NEWTON. अब इस टेंशन की वैल्यू यहाँ पुट कर दी जाए इस इक्वेशन में, तो यहाँ से हमारा ए का ACCELERATION आ जाएगा is equal to 10 minus यहाँ पे 20 बाई थ्री रख दूं तो ये आया 10 by three, 10 by three that is G by three कहा जा सकता है, और प्लस में आया मतलब जिस डायरेक्शन हमने बोला उसी डायरेक्शन में एक्सेलरेट करेगा, that is हम कह सकते हैं ये जो होगा ये नीचे की तरफ एक्सेलरेट करेगा with an acceleration of G by three. तो acceleration of A is G by three downwards, option number B भी सही हो गया यहाँ से। उसी तरह से यहाँ पे भी अगर पुट करते हैं that is हम टेंशन की value that is twenty by three जो निकाली इस केस में भी आएगा टेन बाई थ्री, और टेन मतलब जी हो गया, तो जी बाई थ्री का मतलब हमने जिस डायरेक्शन में प्लस आया मतलब इसका भी ACCELERATION जी बाई थ्री नीचे की तरफ डाउनवर्ड, जबकि यहाँ बोला है जी बाई सिक्स अपवर्ड्स, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा। एंड लास्ट इस ऑप्शन पे आते हैं, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं ACCELERATION OF C जो हो जाएगा is ten minus two times T, और टी है अपना twenty by three, L C M लेके या आया thirty minus forty is minus ten by three, तो माइनस टेन बाई थ्री का मतलब हम कह सकते हैं ये जो पुल्ली होगा ये ऊपर की तरफ जिस डायरेक्शन माने उसके against minus G by three कहा जा सकता है, मतलब जिस डायरेक्शन में अज्यूम किया उसके अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, that is ये जी बाई थ्री से ऊपर एक्सेलरेट करेगा, तो सी जो पुल्ली है वो जी बाई थ्री से अपवर्ड एक्सेलरेट करेगा, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। तो इसका आंसर हो गया ए बी एंड डी। तो ये 21, यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लो। Question number 22, block is placed over a plank, coefficient of friction between block and plank is 0.2, Initially both are at rest. Suddenly plank starts moving with acceleration 4 meter per second square. Displacement of the block in 1 second is relative to the ground and relative to the plank पूछा गया है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऐसा सिचुएशन होगा। Let's say ये हमारा प्लैंक है, let's say अब इस प्लैंक let's say B कह दिया जाए इस प्लैंक को, इस प्लैंक पे रखा हुआ है एक ब्लॉक, तो ये ब्लॉक हम कह दिए let's say block ए करके। अब यहाँ पे कहा गया है इनिशियली दोनों रेस्ट पे थे और सडनली ये जो प्लैंक है ये आगे की तरफ एक्सेलरेट करता है with an acceleration of 4 metre per second square. तो मैं यहाँ देख सकता हूँ ये जो ब्लॉक होगा ये भी एक्सेलरेट आगे करेगा with same acceleration 4 metre per second square. इस ब्लॉक का मास m मान लेते हैं। अब हम देख सकते हैं इस सरफेस के रेस्पेक्ट में ये जो पॉइंट है आगे तरफ मूव करेगा, जिसकी वजह से ऊपर वाला ए ब्लॉक इस पे FRICTION पीछे देगा और इन रिएक्शन उतना ही FRICTION बी जो होगा प्लैंक ए को ब्लॉक को आगे देगा। तो ए ब्लॉक पे FRICTION आगे लगने के कारण अब मैं अगर इस ब्लॉक ए का FBD अगर बनाऊं तो ए जो ब्लॉक है उस ए ब्लॉक का FBD बनाया जाए। चलिए, तो ये ब्लॉक ए रहा OF MASS एम, इस पे FRICTION आगे की तरफ लगते हुए इज इक्वल टू कहा जा सकता है म्यू एन करके। म्यू एन नॉर्मल हो जाएगा यहाँ पे एम जी। अब यहाँ पे हम कह सकते हैं accelerate 4 metre per second square से आगे करेगा, देयरफॉर इस पे PSEUDO FORCE हमारा लगेगा एम ए कर दिया जाए तो फोर एम करके। अब यहाँ पे म्यू की वैल्यू रखता हूँ 0.2, मास एम और जी की वैल्यू रख दी जाए 10, तो यहाँ से आया टू एम। अब यहाँ से देख सकते हैं इस ए ब्लॉक पे फोर एम FORCE पीछे लग रहा है और टू एम FORCE मेरा आगे लग रहा है, तो नेट FORCE इस पे पीछे लग रहा है, देयरफॉर ये एक्सेलरेट ए से पीछे करेगा, हेंस इस पे PSEUDO FORCE आगे। अब FORCE बैलेंस करें तो यहाँ से बोल सकते हैं four M is equal to M A plus two M, therefore यहाँ से एम ए की वैल्यू निकल के आ गई टू एम, देयरफॉर यहाँ से ACCELERATION आ गया 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो हम कह सकते हैं इस ब्लॉक ए का acceleration 2 metre per second square towards left हो जाएगा। तो ब्लॉक की अगर बात करें, therefore for block, block A की बात करूं, ब्लॉक ए का ACCELERATION आ गया with respect to the ground, तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ ब्लॉक ए का displacement UT, initial velocity rest पे बोल रखा है क्वेश्चन में, तो UT half of acceleration at 2 और टाइम बोला गया क्वेश्चन में 1 सेकेंड, तो 1 का स्क्वायर कर दिया जाए तो यहाँ से हम बोल सकते हैं ए ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट हो गया 1 मीटर। तो A block one metre displace कर जाता है रिलेटिव टू द ग्राउंड. तो पूछा था displacement of the block relative to the ground, तो वन मीटर आ गया। अब उसी तरह से रिलेटिव टू प्लैंक बात करें तो प्लैंक के रिलेटिव कितना होगा, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि इस केस में ये जो ACCELERATION आया, ये ACCELERATION आया two metre per second square. तो acceleration of the block relative to the plank अगर बात करें वो हो जाएगा टू। प्लैंक आगे जा रहा है, ब्लॉक पीछे जा रहा है, तो रिलेटिव ACCELERATION अगर हम बात करें, relative acceleration four minus two is two metre per second square. Therefore हम कह सकते हैं displacement of the block A relative to the plank, initial relative velocity 0, half of relative acceleration is 2 and relative displacement in 1 second पूछा है, तो ये भी आएगा 1 मीटर, तो therefore 1 metre relative to plank भी हो जाएगा। तो 22 का आंसर ए और बी दोनों हो गए, तो ये 22 यहाँ तक स्क्रीनशॉट।